आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे aids to the interpretation. Interpretation करते समय कुछ चीज़ों की आवश्यकता होती है जूरिस्ट को, जैसे कि वो रूल्स वगैरह कंसीडर करते हैं। अब अगर हम interpretation के रूल्स की बात करें तो दो तरह के रूल्स होते हैं, एक होता है आपका प्राइमरी रूल ऑफ interpretation, एक होता है आपका सेकेंडरी रूल ऑफ interpretation. तो इन दोनों को हम अच्छे से डिस्कस कर चुके हैं एक वीडियो में, जो कि आई बटन पे आपको मिल जाएगा। अब यहाँ पर दूसरी चीज़ जो है, जो कि जजेस को असिस्ट करती है या फिर हेल्प करती है Statute को इंटरप्रेट करने में, वो है एड। तो जो एड है वो दो तरह के होते हैं, एक होता है आपका इंटरनल एड, एक होता है आपका एक्सटर्नल एड। तो यहाँ पर आज के वीडियो में हम ये दोनों तरह के जो एड हैं इन दोनों को कवर करेंगे। तो सबसे पहले अगर हम इंटरनल एड की बात करें तो इंटरनल एड जो होता है वो Statute में ही मौजूद होता है, मतलब वो एड जो कि मतलब Statute में ही अवेलेबल है उनको हम कहते हैं इंटरनल एड। जैसे कि आपका हो गया title of the statute, preamble, heading, marginal notes, definitional section, illustration, exception, proviso, explanation, ये सब। तो ये सब जो Statute में होते हैं, मौजूद होते हैं, उनको हम कहते हैं ये क्या है, इंटरनल एड है, जिसकी सहायता से कोर्ट Statute को इंटरप्रेट करती है। तो बारी-बारी से अगर हम इन सबको डिस्कस करें तो सबसे पहले बारी आती है टाइटल की।
टाइटल ऑफ the statute यानी कि संविधि का शीर्षक। तो जो संविधि होती है, जो Statute होता है, जो आपका एक्ट होता है, उसमें दो तरह के टाइटल होते हैं। एक होता है आपका लॉन्ग टाइटल, जिसको हम कहते हैं हिंदी में दीर्घ शीर्षक या फिर विस्तृत नाम, और एक होता है शॉर्ट टाइटल, जिसको हिंदी में कहते हैं लघु शीर्षक या फिर संक्षिप्त नाम। तो यहाँ पर सबसे पहले अगर हम लॉन्ग टाइटल की बात करें तो हर एक Statute में एक हेडिंग के रूप में लॉन्ग टाइटल दिया हुआ होता है, जो कि जनरली बताता है एक्ट का ऑब्जेक्ट क्या है।
लाइक जैसे कि आप देख सकते हैं ये आपका Crpc का बेयर एक्ट है। तो यहाँ पर सबसे पहले इसकी हेडिंग दे दी, then यहाँ पर ये बता दिया कि ये 1974 में बनने वाला ये एक्ट नंबर 2 है, दूसरे नंबर का अधिनियम है। फिर यहाँ पर साइड में दे रखी है इनैक्टमेंट डेट कि कब ये अधिनियमित हुआ। फिर इसके बाद यहाँ पर ये जो दे रखा है ये क्या है, ये है आपका लॉन्ग टाइटल, जो कि है an act to consolidate and amend the law relating to criminal procedure. यानी कि ये Crpc के बारे में बता रहे हैं कि Crpc क्या है, एक एक्ट है जो कि क्रिमिनल प्रोसीजर से संबंधित लॉ को क्या किया है, अमेंड एंड कंसोलिडेट किया है। तो जनरली ऑब्जेक्ट बताता है लॉन्ग टाइटल, किसी भी एक्ट का जो लॉन्ग टाइटल है वो उसके बारे में जनरली ऑब्जेक्ट बताता है।
यहाँ पर एक केस था री केरला एजुकेशन बिल 1959। इस केस में सुप्रीम कोर्ट ने ये बात हेल्ड की थी कि भाई जो पॉलिसी है, पर्पस है, उसको लॉन्ग टाइटल या फिर प्रियम्बल से निकाला जा सकता है, पता किया जा सकता है। एक केस था Manohar Lal versus state of Punjab 1961 का। इस केस में बात हेल्ड हुई थी कि जो लॉन्ग टाइटल है उसके ऊपर एक गाइड के रूप में क्या किया जा सकता है, रिलाई किया जा सकता है। उसको एक गाइड के रूप में हम क्या कर सकते हैं, रिलाई कर सकते हैं कि भाई ये क्या है, ये एक गाइड है जिससे डिसाइड किया जा सकता है कि भाई एक्ट का स्कोप क्या है, यानी कि हमें ये गाइडेंस देता है एक्ट के स्कोप के बारे में। तो ये बात हेल्ड हुई थी Manohar Lal versus state of Punjab 1961 के केस में।
नेक्स्ट है शॉर्ट टाइटल यानी कि लघु शीर्षक या फिर संक्षिप्त नाम। बेसिकली आपने देखा होगा जो भी आप एक्ट पढ़ते हैं उनका एक नाम होता है। लाइक like जैसे कि हो गया आपका the Indian contract act 1872, the Indian penal code 1860, the Indian evidence act 1872। तो ये सब क्या है? ये सब रिस्पेक्टिव एक्ट के क्या है, नाम है। ये सिंपली इनको आइडेंटिफाई करने के लिए नाम दिए गए हैं। यही तो होते हैं शॉर्ट टाइटल। और इनके एंड में लिखा होता है passing year of the act, यानी कि जिस वर्ष जो अधिनियम है वो पास हुआ था वो वर्ष इनके एंड में लिखा होता है। लाइक जैसे कि ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट 1882 है, इसमें आपका जो सेक्शन 1 है वहां पर शॉर्ट टाइटल गिवन है। तो सिंपली ये क्या है, ये बताया गया है कि ये जो एक्ट था ना आपका अठारह सौ बयासी में बनने वाला चौथे नंबर का एक्ट, इसको किस नाम से जाना जाएगा, किस नाम से इसको हम आइडेंटिफाई करेंगे। तो इसके लिए ही इसका शॉर्ट टाइटल दिया गया है सेक्शन 1 में। और कहा यह गया है this act may be called the transfer of property act 1882, यानी कि यह अधिनियम संपत्ति अंतरण अधिनियम अठारह सौ बयासी कहा जा सकेगा। तो सिंपली ये क्या है, ये जो एक्ट है आपका अठारह सौ बयासी में पास होने वाला चौथे नंबर का एक्ट, इसका नाम है, शॉर्ट टाइटल है जो कि इसको आइडेंटिफाई करने के लिए इसको दिया गया है। और इसके एंड में वो वर्ष, वो साल, वो ईयर मेंशन है जिस साल ये अधिनियम क्या हुआ था, पास हुआ था। हालांकि ये जो होता है ना आपका शॉर्ट टाइटल, ये स्टैट्यूट का पार्ट होता है, बट इसका एक्ट के प्रोविजन को इंटरप्रेट करने में इसका कोई रोल नहीं होता है, क्योंकि ये जो पर्टिकुलर प्रोविजन है उनके क्लियर मीनिंग को ना तो एक्सटेंड करता है ना ही डिलिमिट करता है। तो इस तरीके से ये जो शॉर्ट टाइटल होता है एक्ट का, उसका कोई रोल नहीं होता है एक्ट के प्रोविजन को इंटरप्रेट करने में। ये सिंपली एक्ट को आइडेंटिफाई करने के लिए एक नाम मात्र होता है, सिर्फ और सिर्फ ये एक नाम होता है जिसके एंड में passing year of the act mention होता है। नेक्स्ट इंटरनल एड है प्रियम्बल यानी कि प्रस्तावना। बेसिकली जो प्रियम्बल होते हैं उसमें कंटेन होते हैं एम्स, उद्देश्य, ऑब्जेक्टिव्स, जिनको अचीव करने के लिए पर्टिकुलर एक्ट बनाया गया है। इसलिए जो प्रियम्बल होती है वो एक्ट का पार्ट होती है। ऐसा कह देते हैं it is the key to unlock the mind of the law makers.
तो बेसिकली जो मेन ऑब्जेक्टिव होता है एंड पर्पस होता है एक्ट का, वो स्टैच्यूट के प्रियम्बल यानी कि प्रस्तावना में दिया होता है। लाइक like जैसे कि आपका इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का प्रियम्बल है, उसको इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का साउल कहा जाता है। और आपके सुभाष कश्यप थे, उन्होंने ये कहा था कि अगर जो कॉन्स्टिट्यूशन है वो बॉडी है तो आपका जो प्रियम्बल है वो क्या है, आत्मा है, साउल है। अगर कॉन्स्टिट्यूशन बिल्डिंग है then preamble is foundation stone. तो बेसिकली जो प्रियम्बल है वो बेसिकली जो मेन ऑब्जेक्टिव एंड पर्पस है एक्ट का, उसको रिफ्लेक्ट करती है। अगर कोई एम्बिग्यूटी होती है, अनसर्टेनिटी होती है, तो तब स्टैच्यूट के किसी भी प्रोविज़न को इंटरप्रेट करने के लिए क्या किया जा सकता है, प्रियम्बल को यूज़ किया जा सकता है। एक केस था Maharashtra land development corporation versus state of Maharashtra. इस केस में बात हेल्ड हुई थी कि जो प्रियम्बल होता है वो एक्ट को इंटरप्रेट करने का गाइडिंग लाइट होता है, बट यहाँ पर कुछ लिमिटेशन है जिनको ध्यान में रखते हुए हमने प्रियम्बल को एज अ इंटरनल एड इस्तेमाल करना है। पहला है कि जो कोर्ट है वो प्रियम्बल को तब नहीं इस्तेमाल करेगी एज अ इंटरनल एड जब जो लैंग्वेज है स्टैच्यूट की वो क्लियर है, वो अनएम्बिगस है, वो एकदम स्पष्ट है, उसके अनेक अर्थ नहीं निकल रहे हैं। In that situation court preamble को एज अ इंटरनल एड इस्तेमाल करके इंटरप्रिटेशन नहीं कर सकती है। दूसरी कंडीशन ये है कि जो प्रियम्बल है वो इनैक्टिंग पार्ट में जो वर्ड्स यूज हुए हैं उनके मीनिंग एंड स्कोप को रिस्ट्रिक्ट या फिर एक्सटेंड नहीं कर सकती है। इस तरीके से आपने प्रियम्बल का इस्तेमाल नहीं करना है किसी, किसी वर्ड को इंटरप्रेट करते हुए कि भाई उसका जो स्कोप है या फिर उसका जो मीनिंग है वो एक्सटेंड हो जाए या फिर वो रिस्ट्रिक्ट हो जाए। थर्ड पॉइंट ये है कि अगर ऐसा हो जाए कि प्रियम्बल एंड जो सेक्शन है इन दोनों के बीच में कन्फ्लिक्ट हो जाता है, तो इन दैट सिचुएशन जो सेक्शन है वो प्रियम्बल पर प्रिवेल करेगा, यानी कि सेक्शन को प्राथमिकता दी जाएगी। तो इन लिमिटेशंस को ध्यान में रखते हुए ही हम प्रियम्बल को as a internal aid interpretation करते समय इस्तेमाल कर सकते हैं। नेक्स्ट इंटरनल एड है headings and title of a chapter. Basically इनको इंटरप्रिटेशन की की माना जाता है। लाइक like, कहीं कोई पर्टिकुलर चैप्टर दे रखा है या फिर कोई हेडिंग दे रखी है, उसके नीचे कुछ पर्टिकुलर प्रोविजंस मेंशन है, तो भाई इन प्रोविजंस को इंटरप्रेट करने के लिए इनकी जो यहाँ पर हेडिंग दी गई है या फिर जो चैप्टर का टाइटल दिया गया है उसको हम प्रियम्बल की तरह ट्रीट करते हैं। बेसिकली ऐसा होता है कि मान लो कोई हेडिंग दे रखी है, जैसे कि मान लो यहाँ पर हम बात करेंगे किसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट के बारे में, तो उसी पर्टिकुलर सब्जेक्ट को ध्यान में रखते हुए ही हम जो इस हेडिंग के नीचे प्रोविजंस दिए गए हैं उनको इंटरप्रेट करेंगे। तो यहाँ पर एक केस था Shelley versus London county council 1949। इस केस में ये बात हेल्ड हुई थी, अगर किसी पर्टिकुलर सेट ऑफ सेक्शंस के लिए कोई पर्टिकुलर हेडिंग दी गई है तो उस पर्टिकुलर हेडिंग को हम सिर्फ और सिर्फ उन्हीं सेट ऑफ सेक्शन को इंटरप्रेट करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं, किसी और पर्टिकुलर सेट ऑफ सेक्शन को इंटरप्रेट करने के लिए इस्तेमाल नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट इंटरनल एड है मार्जिनल नोट्स। मार्जिनल नोट्स जो होते हैं वो वो नोट्स होते हैं जो कि साइड में सेक्शंस में लिखे हुए होते हैं। आपने बेसिकली बैरेक्स में तो देखा ही होगा, आपके बैरेक्स में साइड्स में नोट्स वगैरह दे के रखे होते हैं जो सिंपली सेक्शन के इफेक्ट को एक्सप्रेस करते हैं। इसी वजह से इन मार्जिनल नोट्स को हम साइड नोट्स भी कहते हैं। तो यहाँ पर बेसिकली ऐसा होता था पुराने टाइम पर इनकी सहायता ली जाती थी, जो लिटरल मीनिंग है उसमें अगर कोई शंका वगैरह होती थी तो उस शंका को दूर करने के लिए ये जो आपके मार्जिनल नोट्स हैं उनकी सहायता ली जाती थी। पुराने टाइम पे ऐसा होता था, लेकिन आधुनिक मॉडर्न टाइम में ऐसा नहीं होता है। मॉडर्न टाइम में स्टैच्यूट को इंटरप्रेट करने में मार्जिनल नोट्स का कोई भी कंट्रीब्यूशन नहीं होता है। तो यहाँ पर आपने ये बात ध्यान रखनी है कि जो मार्जिनल नोट्स होते हैं वो लेजिस्लेचर के द्वारा नहीं ऐड किए जाते हैं, उनको स्कॉलर ऐड करते हैं और इस वजह से उनमें इम्प्योरिटीज़ भी हो सकती हैं, इसी वजह से उनके ऊपर रिलाई नहीं किया जा सकता है। लेकिन कुछ एक्सेप्शंस हैं जहां पर लेजिस्लेचर ने खुद ही क्या किया है, मार्जिनल नोट्स को इंसर्ट किया है। लाइक जैसे कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन है, उसमें हमारा जो लेजिस्लेचर है, जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली था, उन्होंने खुद ही कॉन्स्टिट्यूशन के जो आर्टिकल्स हैं उनमें मार्जिनल नोट्स क्या किए हैं, इंसर्ट किए हैं। तो इस वजह से उनके ऊपर रिलाई किया जा सकता है। लाइक जैसे कि एक केस था Bengal immunity company versus state of Bihar, इस केस में बात हेल्ड हुई थी कि जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 286 है उसमें जो मार्जिनल नोट्स हैं जैसे कि वो कॉन्स्टिट्यूशन का पार्ट है, तो इस वजह से आर्टिकल 286 को इंटरप्रेट करते समय उनके ऊपर क्या किया जा सकता है, रिलाई किया जा सकता है। बट ये आपने ध्यान रखना है कि एक केस था Tara Prasad Singh versus union of India, इस केस में बात हेल्ड हुई थी कि जो मार्जिनल नोट्स होते हैं सेक्शन में स्टैट्यूट के मेंशन, वो प्रोविजन के इफेक्ट को टेक अवे नहीं कर सकते हैं। नेक्स्ट इंटरनल एड है डेफिनेशनल सेक्शन, यानी कि इसको हम कहते हैं इंटरप्रिटेशन क्लोज, या फिर इसको हम कह सकते हैं परिभाषीय खंड, निर्वचन खंड। तो यहाँ पर सिंपली क्या होता है, जिससे क्या ना हो कि भाई कोई वर्ड है, अगर वो स्टैट्यूट में बार बार कहीं पर यूज हो रहा है तो फिर बार बार उसका मीनिंग बताने की जरूरत ना पड़े। तो इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए ही क्या किया जाता है, डेफिनेशनल सेक्शन किसी पर्टिकुलर स्टैट्यूट में दिया गया होता है। जैसे कि आपका इंडियन Evidence एक्ट है और आपका ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट है, इन दोनों एक्ट में ही आपने देखा होगा सेक्शन 3। तो जो सेक्शन 3 है उसमें काफ़ी सारी टर्म्स को डिफाइन किया गया है। तो अब जैसे कि मान लो इंडियन Evidence एक्ट में आपका fact, proved, disproved, not proved, document, evidence, fact in issue, ये सब चीज़ें डिफाइन की गई हैं सेक्शन नंबर 3 में। तो अब जैसे कि फैक्ट, ये जो टर्म डिफाइन की गई है, अब अगर इंडियन Evidence Act में ये आगे कहीं पर यूज होती है टर्म, तो उसका मीनिंग यही होगा जो कि interpretation क्लोज में दिया गया है। अब ऐसा नहीं कि हम वहां पर भी इसको डिफाइन करेंगे। लाइक इंडियन Evidence Act में मान लो 50 टाइम्स आपका फैक्ट, ये जो वर्ड है यूज हुआ है, अब बार बार क्या उसको वहां पर डिफाइन किया जाएगा, हर जगह 50 बार उसको डिफाइन किया जाएगा इस तरीके से, तो आपका जो इंडियन Evidence Act का जो बेयर एक्ट है वो तो बहुत ज़्यादा बल्कि हो जाएगा। तो एक तो इस चीज़ को अवॉइड करने के लिए भी डेफिनेशनल सेक्शन प्रोवाइड किया जाता है, और दूसरी चीज़ ये कि भाई किसी पर्टिकुलर टर्म का स्पेसिफिक मीनिंग क्या है, किस स्पेसिफिक मीनिंग में हमने किसी पर्टिकुलर टर्म को किसी पर्टिकुलर Statute में इस्तेमाल करना है, उसको डिफाइन करने के लिए भी आपका डेफिनेशनल सेक्शन दिया गया होता है। तो इस वजह से डेफिनेशनल सेक्शन एक तरह की डिक्शनरी की तरह काम करता है किसी पर्टिकुलर Statute के लिए। तो यहाँ पर डेफिनेशनल सेक्शन में जो डेफिनेशन दी गई है उनका इस्तेमाल करके हम क्या कर सकते हैं, interpretation कर सकते हैं। नेक्स्ट इंटरनल एड है इलस्ट्रेशंस। इलस्ट्रेशंस बोले तो दृष्टांत। लाइक जैसे कि आप कोई भी पर्टिकुलर एक्ट पढ़ते हैं, लाइक आप पढ़ते हैं इंडियन Evidence Act पढ़ते हैं, आप IPC पढ़ते हैं, तो काफ़ी सारे सेक्शंस आपने देखे होंगे जहां पर उन सेक्शन के साथ साथ जुड़े होते हैं इलस्ट्रेशन। इलस्ट्रेशंस को हम सिंपली एग्जाम्पल्स कह सकते हैं जिसके जरिए जो पर्टिकुलर सेक्शन में बात लिखी है उसको समझने में हमें क्या हो जाती है, आसानी हो जाती है। तो यहाँ पर ऐसा कह सकते हैं, they being the show of mind of the legislature are a good guide to find out the intention of the framers. यानी कि जो फ्रेमर्स थे जिन्होंने पर्टिकुलर एक्ट बनाया था, उसको बनाने के पीछे इंटेंशन क्या था, इसको समझने के लिए जो आपका इलस्ट्रेशन दिया गया पर्टिकुलर सेक्शन में वो एक गुड गाइड की तरह काम करता है। But an enactment otherwise clear cannot be given an extended or restricted meaning on the basis of illustrations appended therein. यानी कि कोई पर्टिकुलर सेक्शन में बात लिखी है जो एकदम क्लियर है और उसी से एक इलस्ट्रेशन जुड़ा हुआ है, तो उस इलस्ट्रेशन को पढ़कर हम उसका एक्सटेंडेड मीनिंग नहीं निकालेंगे। जब कोई मीनिंग उसका क्लियरली हमें पता चल रहा है कि ये मीनिंग है, तो उसको हम एक्सटेंड नहीं करेंगे इलस्ट्रेशन को पढ़ के, या फिर हम उसको रिस्ट्रिक्ट नहीं करेंगे इलस्ट्रेशन को पढ़ के कि भाई इलस्ट्रेशन में ये लिखा है तो इस तरीके से भाई ये जो सेक्शन में बात लिखी है इसका मीनिंग और ज़्यादा है, इसका स्कोप ज़्यादा है, ये एक्सटेंड होता है या फिर ये रिस्ट्रिक्टेड होता है। यानी कि on the basis of illustration enactment में जो पर्टिकुलर सेक्शन दिए गए हैं उसके मीनिंग को अगर वो क्लियर है, हम क्या नहीं कर सकते, एक्सटेंड या फिर रिस्ट्रिक्ट नहीं कर सकते हैं। एक केस था महेश चंद शर्मा वर्सेस राजकुमारी शर्मा। इस केस में बात हेड हुई थी कि भाई इलस्ट्रेशन जो है वो सेक्शन का पार्ट होते हैं, तो इस तरीके से वो हेल्प करते हैं to elucidate the principle of the section, यानी कि भाई ये सेक्शन के प्रिंसिपल को एक्सप्लेन करते हैं। However, illustration cannot be used to defeat the provision or to modify the language of the section. Section में जो लैंग्वेज है उसको मॉडिफाई करने के लिए या फिर उसको डिफीट करने के लिए क्या नहीं किया जा सकता है, इलस्ट्रेशन का इस्तेमाल करके interpretation नहीं किया जा सकता है। और इसके संबंध में एक लीगल मैक्सिम है, यहाँ पर आप इसको पढ़ सकते हैं, ये लीगल मैगजीम है। इसका मतलब है कि भाई जो एग्जाम्पल है वो सिर्फ और सिर्फ इलस्ट्रेट करते हैं, ना कि जो लॉ का रूल है उसके स्कोप को नैरो करते हैं। तो इस तरीके से इलस्ट्रेशन को पढ़ के हमने इस तरीके से interpretation नहीं करना है कि भाई जो पर्टिकुलर प्रोविज़न है वो रिस्ट्रिक्ट हो या फिर उसका मीनिंग एक्सटेंड हो, जब उसका मीनिंग एकदम क्लियर होता है। नेक्स्ट इंटरनल एड है प्रोवाइसो। जैसे कि आपने देखा ही होगा बहुत सारे सेक्शंस होते हैं जिनमें ऐसे करके लिखा रहता है प्रोवाइडेड that, या फिर प्रोवाइजो ऐसे करके लिखा रहता है, या फिर हिंदी में कहें तो ऐसे लिखा रहता है परंतु। तो जो ये होता है ना प्रोवाइजो, प्रोवाइजो का मतलब होता है अ कंडीशन और restriction which is attached to a particular statement. Like कि भाई कोई सेक्शन में बात लिखी है, ऐसे लिख दी कोई बात, फिर उसके बाद नीचे लिख दिया प्रोवाइडेड that, यानी कि भाई पहले ये जो कंडीशन है इस कंडीशन को पूरा करेंगे फिर बात करेंगे इस सेक्शन की। तो बेसिकली जो प्रोवाइजो होता है वो सेक्शन के एप्लीकेशन को या तो एक्सक्लूड करता है या फिर एक्सेप्ट करता है या फिर रिस्ट्रिक्ट करता है, और इसका जो इफेक्ट है वो पर्टिकुलर सेक्शन में जो बात लिखी है उस केस तक ही क्या होता है, कन्फाइन होता है। नेक्स्ट इंटरनल एड है एक्सप्लेनेशंस, मतलब स्पष्टीकरण। आपने बहुत सारे सेक्शंस देखे होंगे जितने भी एक्ट्स आपने पढ़े हैं उनमें, तो वहाँ पर सेक्शंस के नीचे एक्सप्लेनेशंस दी गई होती हैं। लाइक आप सेक्शन 299 ही देख लें IPC का, जहाँ पर कल्पेबल होमिसाइड बताया गया है, तो वहाँ पर पहले कल्पेबल होमिसाइड क्या होता है सिंपली बता दिया गया, फिर उसके बाद एक्सप्लेनेशन दी गई है जिससे और आप क्लियर कर पाओ कि भाई सेक्शन 299 कहना क्या चाह रहा है, यानी कि कोई डाउट आपके माइंड में ना रहे, इस चीज़ को क्लियर करने के लिए एक्सप्लेनेशन अटैच किए जाते हैं पर्टिकुलर प्रोविजन के साथ। लाइक आप कोई पर्टिकुलर सेक्शन पढ़ रहे हैं, उसको पढ़ते समय आपके माइंड में जो डाउट आ सकता है उस डाउट को क्लियर करने के लिए ही सेक्शन के साथ एक्सप्लेनेशन अटैच कर दिया जाता है कि भाई कोई डाउट ना आ सके। तो सिंपल सा मतलब यही है कि भाई इनैक्टमेंट में जो बात लिखी है उसके मीनिंग को और ज़्यादा क्लियर करने के लिए और हर तरह का डाउट जो उसको पढ़ने के बाद हमारे दिमाग में आ सकता है उसको रिमूव करने के लिए एक्सप्लेनेशन अटैच किए जाते हैं। आपने तो बेसिकली जब भी आप एक्सप्लेनेशन को एज ए इंटरनल एड इस्तेमाल कर रहे हैं interpretation करते समय, तो कुछ चीज़ें आपने ध्यान रखनी है जो कि इसकी लिमिटेशंस हैं कि भाई जो एक्सप्लेनेशन है वो क्या नहीं कर सकती है, जो सेक्शन की लैंग्वेज है उसको मॉडिफाई करने का इफेक्ट नहीं रखती है, और एक्सप्लेनेशन सेक्शन में जो वर्ड यूज हुए हैं उनके प्लेन मीनिंग को कंट्रोल नहीं कर सकती है। ये आपने ध्यान रखना है जब भी आप एक्सप्लेनेशन को एज अ इंटरनल एड इस्तेमाल करके क्या करते हैं, interpretation करते हैं। नेक्स्ट इंटरनल एड है स्केड्यूल्स, यानी कि अनुसूचियाँ। तो बेसिकली जो स्केड्यूल्स होती हैं वो ये बताती हैं, जनरली डील करती है इस चीज़ से कि भाई एक्ट के तहत जो भी क्लेम्स हैं, राइट्स हैं, उनको कैसे प्रदान किया जाएगा, कैसे उनको असर्ट किया जाए, ये चीज़ बताती हैं स्केड्यूल्स। और ये बताती हैं स्केड्यूल कि भाई जो एक्ट के तहत पावर दी गई है उनको कैसे एक्सरसाइज किया जाएगा ये भी बताती हैं। बेसिकली जो स्केड्यूल्स होती हैं, जो अनुसूचियां होती हैं, वो इनैक्टमेंट के एंड में देकर रखी होती है। जैसे कि सीआरपीसी में आपके दो स्केड्यूल दिए गए हैं। एक जो स्केड्यूल है उसमें मतलब क्लासिफिकेशन दिया गया है ऑफेंसेस का, बताया गया है कि कोई पर्टिकुलर ऑफेंस जो आपके IPC में मेंशन है ना ऑफेंस, उनकी लिस्ट दी गई है कि भाई वो बेलेबल है, नॉन बेलेबल है, कंपाउंडेबल है, नॉन कंपाउंडेबल है, कॉग्निजेबल है, ये सब बताया गया है। तो और दूसरी जो स्केड्यूल दी गई है उसमें आपके छप्पन तरीके के फॉर्म दिए गए हैं कि सम्मन का फॉर्म क्या होगा, उनके फॉर्मेट्स दिए गए हैं। तो जो आपके स्केड्यूल होते हैं उनमें कई बार ऐसा होता है कि कुछ सब्जेक्ट्स की लिस्ट वगैरह भी क्या होती है, मेंशन होती है। जैसे कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में किया गया है, इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में जो आपकी अनुसूचियां दी गई हैं उसमें जैसे कि आपकी जो सातवीं अनुसूची है उसमें सब्जेक्ट्स मेंशन है कि भाई जो यूनियन है उसके क्या सब्जेक्ट्स होंगे जिनसे वो डील करेगा, और जो आपका स्टेट है उसके क्या सब्जेक्ट्स है जिनसे वो डील करेगा। और एक आपकी कंकरेंट लिस्ट दी गई है जो कि यूनियन एंड स्टेट दोनों के लिए है, जिसमें सब्जेक्ट मेंशन किए गए हैं, दोनों के लिए मेंशन है। तो कहने का मतलब है ये कि भाई स्केड्यूल में सब्जेक्ट्स की लिस्ट वगैरह भी देकर रखी होती है। तो बेसिकली जो स्केड्यूल होते हैं वो स्टैट्यूट का पार्ट होते हैं अपने आप में ही, और उनको भी कंसीडर किया जाता है तब जब कोर्ट क्या करती है, जो स्टैट्यूट की मेन बॉडी है उसके पर्पस को इंटरप्रेट करती है, तो तब स्टैट्यूट के जो स्केड्यूल है उनके ऊपर भी कोर्ट क्या करती है, गौर करती है। सिमिलरली अगर जो स्केड्यूल है उनको इंटरप्रेट करना है तो इस टाइम पर जो कोर्ट है वो क्या करती है, जो मेन बॉडी है एक्ट की उसकी सहायता लेती है, जिससे true spirit of the act find out किया जा सके। एक केस था Aphali pharmaceuticals limited versus state of Maharashtra. इस केस में बात हेल्ड हुई थी कि भाई अगर ऐसा हो जाता है कि जो मेन बॉडी है एक्ट की और जो आपका स्केड्यूल है, इन दोनों के बीच में अगर क्लैश हो जाता है, इन दोनों के बीच में अगर क्या हो जाता है, कॉन्ट्रडिक्शन हो जाता है, ये एक दूसरे के कॉन्ट्रडिक्टरी हो जाते हैं, इन दोनों के बीच में कन्फ्लिक्ट हो जाता है, तो यहाँ पर जो मेन बॉडी है वो प्रिवेल करेगी ओवर दी स्केड्यूल, यानी कि स्केड्यूल को रिजेक्ट किया जाएगा और जो मेन बॉडी है उसको प्राथमिकता दी जाएगी। नेक्स्ट इंटरनल एड है पंक्चुएशन। पंक्चुएशन मतलब विराम चिन्ह वगैरह। पुराने टाइम पर ऐसा होता था कि जो स्टैट्यूट है वो बिना पंक्चुएशन के पास होते थे, तो इस वजह से जो कोर्ट होती थी वो उनको कंसीडर नहीं करती थी, उनके ऊपर कोई गौर नहीं किया जाता था। बट इन मॉडर्न टाइम्स जो स्टैट्यूट हैं उनमें पंक्चुएशन होते हैं, मतलब विराम चिन्ह वगैरह इन सब का इस्तेमाल किया जाता है। तो यहाँ पर कहने का मतलब ये है कि अगर कोर्ट के सामने interpretation के लिए आता है कोई मैटर कि भाई इस चीज़ को इंटरप्रेट करो, तो कोर्ट मान लो कोई प्रोविज़न आया है कोर्ट के समक्ष और उसमें विराम चिन्ह वगैरह लगे हुए हैं, वो पंक्चुएटेड है, तो पंक्चुएटेड प्रोविज़न अगर कोर्ट के समक्ष आता है तो कोर्ट पहले क्या करेगी, पंक्चुएशन के साथ ही प्रोविज़न को इंटरप्रेट करेगी। और इंटरप्रेट करने के बाद अगर कोर्ट को ऐसा लगता है कि कोई एम्बिग्विटी नहीं है पंक्चुएशन के साथ, अगर इस तरीके से कोई एम्बिग्विटी सामने नहीं आती है, तो इन दैट सिचुएशन पंक्चुएशन के साथ ही कोर्ट प्रोविजन को इंटरप्रेट करेगी।
बट अगर ऐसा होता है कि अगर पंक्चुएशन के साथ प्रोविज़न को इंटरप्रेट किया जाता है और ऐसा करने पर एम्बिग्विटी सामने आती है या फिर इनकंसिस्टेंसी सामने आती है, तो इन दैट सिचुएशन जो कोर्ट है वो पंक्चुएशन को कंसीडर नहीं करेगी, बिना पंक्चुएशन के प्रोविज़न को पढ़ेगी, इंटरप्रेट करेगी और उसका मीनिंग असर्टेन करेगी। और एक केस था अश्विनी कुमार वर्सेस अरविंद बॉस। इस केस में बात हेल्ड हुई थी कि भाई अगर जो प्रोविज़न है वो पंक्चुएटेड है, मतलब उसमें विराम चिन्ह वगैरह लगे हुए हैं, तो अगर पंक्चुएटेड प्रोविज़न का मीनिंग जो निकल कर आ रहा है उसमें एम्बिग्विटी अगर सामने आती है तो क्या किया जा सकता है, विदाउट पंक्चुएशन उसका मीनिंग हम असर्टेन कर सकते हैं, उसको इंटरप्रेट कर सकते हैं। तो कहने का मतलब यही है कि पंक्चुएशन को हम ऐसे रिगार्ड नहीं कर सकते कि भाई अगर कोई प्रोविज़न पंक्चुएटेड है तो भाई वो पंक्चुएशन उस प्रोविज़न के जो एलिमेंट है उनको वो कंट्रोल कर रहा है, एक कंट्रोलिंग एलिमेंट की तरह हम पंक्चुएशन को रिगार्ड नहीं कर सकते हैं। ये बात हेल्ड हुई थी अश्विनी कुमार वर्सेस अरविंद बॉस के केस में, और ये कहा गया था कि जो पंक्चुएशन है वो टेक्स्ट के प्लेन मीनिंग को कंट्रोल नहीं कर सकती है, इस चीज़ के लिए उसको अलाउ नहीं किया जाएगा। अगर पंक्चुएटेड प्रोविज़न का जो मीनिंग है वो एम्बिगस निकल रहा है तो विदाउट पंक्चुएशन उसको इंटरप्रेट किया जा सकता है। तो यहाँ पर अगर हम बात करें कुछ external aids की, तो सबसे पहला है डिक्शनरीज। अगर ऐसा होता है कुछ वर्ड जो है स्टैट्यूट में दिए गए उनको डिफाइन नहीं किया गया है, तो ये परमिसिबल होता है कि हम डिक्शनरी को क्या कर सकते हैं, रेफर कर सकते हैं to find out the general sense in which the word is understood in common parlance. यानी कि जनरल सेंस में उस वर्ड का मीनिंग क्या है हमने डिक्शनरी से फाइंड आउट किया और कॉमन लैंग्वेज में उसका मीनिंग हमने क्या करना है, समझना है। तो हम सहारा ले सकते हैं जिसकी ब्लैक्स लॉ डिक्शनरी का। नेक्स्ट एक्सटर्नल एड है जुडिशियल डिसीजन। तो जो कोर्ट है वो क्या कर सकती है, जुडिशियल डिसीजंस का सहारा ले सकती है कि पिछले केस में भाई कोई पर्टिकुलर सेक्शन में कोई वर्ड यूज हुआ है तो उसका क्या मीनिंग कोर्ट ने डिटरमाइन किया था, तो उसको एज अ प्रेसिडेंट क्या कर सकती है, इस्तेमाल करके interpretation कर सकती है। और इंडियन जुडिशियल प्रोनाउंसमेंट जो होते हैं वो बाइंडिंग वैल्यू रखते हैं when issued by a higher court, जब वो हायर कोर्ट के द्वारा इशू किए जाते हैं। नेक्स्ट आपका interpretation का एक्सटर्नल एड है reference to other statute. Like मान लो कोई वर्ड जो है किसी पर्टिकुलर स्टैट्यूट में डिफाइन नहीं है, तो तब उस वर्ड का मीनिंग या डेफिनेशन अगर दे रखा है जनरल क्लोजेज एक्ट में, तो तब हम उसकी सहायता ले सकते हैं। उस मीनिंग के हिसाब से हम क्या कर सकते हैं, उसको इंटरप्रेट कर सकते हैं उस शब्द को जिसका मीनिंग उस पर्टिकुलर स्टैट्यूट में नहीं दिया गया है जिसमें वो मेंशन है और उसका मीनिंग दिया गया है जनरल क्लोजेज एक्ट में, तो तब हम इसकी सहायता ले सकते हैं। तो इसको हम ऐसे कह देते हैं कि ये क्या है, स्टैट्यूटरी aids है जो हम ले रहे हैं, अदर स्टैट्यूट का रेफरेंस हम ले रहे हैं। तो अदर स्टैट्यूट का रेफरेंस लेकर भी हम क्या कर सकते हैं, interpretation कर सकते हैं, और ये interpretation आपका एक्सटर्नल एड के तहत आता है। नेक्स्ट एक्सटर्नल एड है Parliamentary history, historical facts and surrounding circumstances. Basically ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए कि हम तब interpretation नहीं करते हैं जब मीनिंग जो होता है ना किसी पर्टिकुलर Statute में, किसी वर्ड का या किसी पैराग्राफ का या फिर किसी सेंटेंस का जो मीनिंग है वो एकदम क्लियर है, कोई एम्बिग्विटी नहीं है। इन दैट सिचुएशन हम interpretation करते ही नहीं है। तो यहाँ पर कहने का मतलब है कि भाई अगर जो वर्डिंग वगैरह दी गई है Statute में वो एम्बिगस है, तो इन दैट सिचुएशन जब मतलब मीनिंग क्लियर नहीं है, जब एम्बिग्विटी है, तब the historical setting may be considered in order to arrive at the proper construction, जिससे हम प्रॉपर construction पर पहुँच सके, प्रॉपर interpretation हम कर सके। हम क्या करते हैं, हिस्टोरिकल सेटिंग को देखते हैं कि क्या हिस्टोरिकल बैकग्राउंड था, ये सब हम देखते हैं, जिसके तहत आपका पार्लियामेंट्री हिस्ट्री आती है, हिस्टोरिकल फैक्ट्स आते हैं, statements of objects and reason, reports of expert committees etcetera. तो इन सब चीज़ों को हम देखते हैं interpretation करने के लिए, इन सब चीज़ों का हम सहारा लेते हैं, वो भी तब जब जो एक्ट है उसमें जो वर्ड्स यूज हुए हैं उनमें क्या है, एम्बिग्विटी है। लेकिन ये ध्यान रखना है अगर एम्बिग्विटी नहीं है तब ये सब करने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर एम्बिग्विटी है तो तब हम एक्सटर्नल एड के रूप में हम क्या कर सकते हैं, जो हिस्टोरिकल बैकग्राउंड है, जो पार्लियामेंट्री हिस्ट्री है, जो statement of objects and reasons है and reports of experts committee है, इन सबको हम देख सकते हैं और interpretation कर सकते हैं। तो ये हमारे एक्सटर्नल एड हैं जिनकी हम सहायता ले सकते हैं। तो सबसे पहले अगर हम पार्लियामेंट्री हिस्ट्री की बात करें तो पार्लियामेंट्री हिस्ट्री में आता है आपका conception of idea, drafting of the bill, debates made and the amendment proposed, speech made by mover of the bill. इन सब चीज़ों को कंसीडर किया जाता है। इसी तरीके से हिस्टोरिकल बैकग्राउंड की अगर हम बात करें, historical fact of the statute जो है वो क्या है, वो एक्सटर्नल सर्कमस्टांसेस हैं जिनकी वजह से इनएक्टमेंट किया गया, जिनकी वजह से Statute लाया गया। तो भाई किस वजह से Statute लाया गया, ऐसी क्या हिस्ट्री थी, तो ये भी चीज़ देखी जाती है। Statement of objective and reasons, ये क्या करते हैं, ये प्रोवाइड करते हैं ये चीज़ कि भाई जो Statute है उसको क्यों लाया गया, उसको अधिनियमित क्यों किया गया, ये चीज़ बताते हैं। तो इस चीज़ को भी interpretation करते समय कंसीडर किया जाता है। और जो भी रिपोर्ट्स वगैरह रहती हैं कमीशंस की, लाइक लॉ कमीशन की क्या रिपोर्ट थी, और आपकी जो पार्लियामेंट्री कमिटीज़ हैं preceding the introduction of a bill, उनके जो भी रिपोर्ट्स वगैरह रही उनको भी कोर्ट क्या करती है, रेफर करती है as a evidence of historical fact, historical fact के एविडेंस के रूप में, और ऑफ सराउंडिंग सर्कमस्टांसेस के उस टाइम पे क्या सर्कमस्टांसेस थे उनको देखने के लिए, और इस चीज़ को देखने के लिए कि भाई क्या मिसचीफ थी, क्या इविल था, जिसकी रेमेडी प्रोवाइड करने का इंटेंशन रखा गया था। तो ये सब चीज़ें देखी जाती हैं और इनको parliamentary history, historical fact and surrounding circumstances के तहत इंक्लूड किया जाता है as a external aid to the interpretation.
इसके अलावा जो कोर्ट है वो अदर मटेरियल्स का भी क्या कर सकती है, सहारा ले सकती है। जैसे कि जो इमिनेंट टेक्स्ट बुक्स होती हैं उनमें जो मटेरियल्स होते हैं या पैसेजेस होते हैं या फिर जो आर्टिकल्स एंड पेपर जर्नल्स में पब्लिश होते हैं तो उनका भी कोर्ट सहारा ले सकती है as a external aid interpretation करते समय। इसके अलावा आपका जो social, political and economic developments होते हैं एंड साइंटिफिक इन्वेंशंस होती हैं, इनका भी court as a external aid सहारा ले सकती है interpretation करते समय। इनको क्या देगी, कोर्ट वैल्यू देगी, इनको भी वेटेज दिया जाएगा एक्सटर्नल एड के रूप में और इनका सहारा लेकर कोर्ट interpretation कर सकेगी। तो ये सब थे आपके एक्सटर्नल एड ऑफ interpretation. तो आज के वीडियो में हमने interpretation के इंटरनल एंड एक्सटर्नल एड जाने कि क्या होते हैं, उनको हमने समझा। I hope आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक करना, जितना ज़्यादा हो सके शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। और साथ ही मैं आपको बता दूं, interpretation of statute की जितनी भी वीडियो हमने बनाई है और आने वाले टाइम में हम बनाएंगे, वो सारी की सारी एक प्लेलिस्ट में मिलेगी। उस प्लेलिस्ट के लिंक हमने डिस्क्रिप्शन में डाल दी है, एक बार आप ज़रूर चेक कर लेना। तो आज के वीडियो के लिए बस इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।